तो दूसरी इस वीडियो में बात करने वाले आरसीसी के बारे में और IRCTC का वीकली रिव्यू हम इस वीडियो में करने वाले मतलब पिछले हफ़्ते में क्या हुआ है। और आने वाले एक हफ़्ते के लिए आप यहाँ पर क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। सबसे पहले IRCTC की अगर हम बात करें तो यहाँ पर वॉल्यूम्स में बहुत ही ज़्यादा डीके हो चुका है। मतलब यहाँ पर अभी कोई भी पोजीशन बनाने का कोई मतलब नहीं है। स्टॉक एक ही दिन में यहाँ पर घूमेगा। अभी तो IRCTC के लिए एक नेगेटिव न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ रही ड्यू टू the कोल, जो कोल की सप्लाई का थोड़ा सा क्राइसिस चल रहा है, इसलिए 650 यहाँ पर मेल्स मतलब मेल का मतलब क्या, जो पैसेंजर ट्रेन रहती है उनको यहाँ पर कैंसिल किया गया है। ठीक है, अभी वो कितने पीरियड के लिए कैंसिल किया गया है उसका कोई भी यहाँ पर अभी ऑफिशियल नहीं आया है, लेकिन कुछ टेम्पररी टाइम के लिए उनको कैंसिल किया गया है। अभी तो IRCTC के घर में बात करें तो यहाँ पर एक ट्रेन लाइन है, ठीक है, यहाँ पर नीचे से तो अभी चलो छोड़ो कि यहाँ पर एक ही स्पोर्ट है और वो है 700 का। ठीक है, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर है। तो अभी दोस्तों स्ट्रक्चर क्या करें, धीरे धीरे करके कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, यहाँ पर इसका कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो हमें क्या चाहिए, या तो स्टॉक इंटरनेट के ऊपर ब्रेकआउट देखने अच्छा तो या तो फिर ये सेकंड के नीचे ब्रेस दे। हम दोस्तों कभी मार्केट में कोई भी साइड वायरस नहीं रहेंगे। ठीक है, for the long term purpose in IRCTC definitely मेरे पोर्टफोलियो में है, लेकिन वो बिफोर स्प्लिट जब तेरह सौ पे था तब से है, तो अभी ये छोटी मोटी गिरावट से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता और ना ही पड़ने वाला है। ठीक है, वो अलग बात हो गई, लेकिन अभी हम जो सेविंग्स प्ले करते हैं, जो पोजिशनल प्लेस करते हैं, ऑप्शन में हो गया, कहीं पर भी हो गया, फ्यूचर्स में हो गया, किसी में भी हो गया, हमारे लिए कोई भी साइड का बायोफ्यूल नहीं होना चाहिए। किसी भी साइड का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन ट्रेंड निकलेगा, हम उस साइड में एग्रेसिव ट्रेड करेंगे। ठीक है, सेंट के नीचे ब्रेकडाउन देता है तो 600 तक का लेवल है, इंटरनेट के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो 1200 तक की रैली है। ठीक है, तो इन लेवल्स को ध्यान में रखते हुए आपको IRCTC में अभी आगे बढ़ना है। तो दूसरी ओर हम यही करते, वीडियो अच्छा लगा तो क्लिक करना, चैनल को सब्सक्राइब, फोन शुरू कर लेना।